Hello guys, welcome to study with Devbhoomi. Friends, आज हम इस वीडियो में देखेंगे Samanya Hindi Mock Test का पार्ट 22। ये एक चैलेंज क्विज है जिसमें से आपने 20 में से 20 लाने हैं। देखते हैं कितने व्यूवर्स के 20 में से 20 आते हैं। आपके जितने भी आए आप कमेंट करें, ये नहीं कि आपके जितने भी आए, मतलब ठीक है, 20 में से आपके जितने भी आते हैं आप कमेंट के माध्यम से बताएं। आपको ये सीरीज़ जो है डेली मिलेगी, मतलब डेली सीरीज़ मिलेगी। इसमें आपको सामान्य हिंदी के 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ये सिलेबस के अनुसार है, जो Uksssc का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हमने ये वीडियो तैयार की है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर है 11। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का जन्म हुआ है। काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और काफ़ी रिपीट भी होता है। तो हिंदी भाषा का जो जन्म हुआ है ये हुआ है अपभ्रंश से। किससे हुआ है? अपभ्रंश से। देखिए इसका क्रम क्या है, संस्कृत से पाली, पाली से प्राकृत और प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से अवहट्ट, अवहट्ट के बाद हिंदी। तो ये क्रम भी आपको याद होना चाहिए। पहला संस्कृत, उसके बाद पाली, फिर प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट और हिंदी। अगला क्वेश्चन है, ईमानदार शब्द में कौन सा विशेषण है? तो ईमानदार शब्द में जो है कौन सा विशेषण है? गुणवाचक। गाइज अगर आप जीके और जीएस की डीपली तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल TOP STUDY 90 को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप वहां जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप जीके को डीपली पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है? तो इसमें अलंकार है अनुप्रास अलंकार। ठीक है, देखिए जिस रचना में व्यंजनों की बार बार आवृत्ति हो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। तो इसमें देखिए पी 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 कितनी बार आया है? 3 बार, और इसमें सा भी 2 बार आया है। तो अनुप्रास जो अलंकार होता है ये शब्द अलंकार के अंतर्गत आता है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। ठीक है, अनुप्रास अलंकार जो है शब्द अलंकार के अंतर्गत आता है। बात करें अलंकार की, तो अलंकार का मतलब होता है भूषण या सजावट। अगला क्वेश्चन है, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो, तो उसको क्या बोलते हैं? अन्योदर। क्या कहते हैं उसको? अन्योदर। अगला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं का शुद्ध रूप होगा। तो देखिए इसमें जो शुद्ध रूप होगा वो होगा श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। ठीक है, अनेक नाम हैं। तो अनेक, कभी आपने देखा अनेकों, अनेक, कुछ भी कह दो, अनेक भाई हैं, अनेक, तो इसमें सही रूप होगा श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, ना कि अनेकों। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी चुनिए। तो इसमें जो शमशान होता है उसको किस तरह से लिखते हैं? तो देखिए शमशान को किस तरह से लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? तो देखिए इसमें तुर्की भाषा का शब्द कौन सा है? कैंची। कौन सा है? कैंची। अगला क्वेश्चन है, गधा का तत्सम रूप है। तो गधे का इसमें तत्सम रूप आपको बताना है। तो गधे का जो तत्सम रूप होता है वो होता है गर्दभ। क्या होता है? गर्दभ। तो ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है, टूट चाप नहीं जुरे रिसाने का अर्थ है। तो देखिए टूट चाप नहीं जुरे रिसाने का अर्थ होता है नुकसान हो जाने पर क्रोध करना व्यर्थ है। अगला क्वेश्चन है, दाम लगाने का अर्थ है। तो देखिए दाम लगाने का अर्थ होता है मूल्य आंकना। तो ऑप्शन ए हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से एक देवता का पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए देवता के जो पर्यायवाची होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? निर्जर होता है, त्रिदर्श होता है, ठीक है, और गिरबाड़ भी होता है, लेकिन किंकर नहीं होता है। ठीक है, देखिए देवता के कौन कौन से होते हैं पर्यायवाची? एक तो होता है देव, अमर, सुर, निर्जर हो गया, त्रिदश हो गया, गिरबाड़ हो गया, अमृत्य, अमृत्य होता है, अजर होता है। तो ये भी आपको याद होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन गलत युग्म है? तो देखिए मूक का बाचाल होता है, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य होता है, छल्ली का बहिरंग होता है, ये गलत है। ठीक है, बहिरंग किसका होता है? अतरंग का। किसका होता है? अतरंग का। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा गलत है, मतलब ये युग्म जो है गलत है। अगला क्वेश्चन है, मूढ़चेता का अर्थ है, देखिए जो मूढ़चेता होता है उसका अर्थ होता है मूर्ख। क्या होता है? मूर्ख। अगला क्वेश्चन है, सकर्मक क्रिया की पहचान करें। तो इसमें सकर्मक क्रिया कौन सी है? पढ़ना। कौन सी है? पढ़ना। अगला क्वेश्चन है, क्रिया कैसा शब्द है? तो क्रिया एक विकारी शब्द है। कैसा शब्द है? विकारी शब्द। अगला क्वेश्चन है, निर्धन में कौन सी संधि है? तो देखिए अगर निर्धन का संधि विच्छेद करें तो निर्धन का संधि विच्छेद होगा नी प्लस धन। तो इसमें कौन सी संधि आप पहचान गए होंगे इसी से। तो इसमें कौन सी संधि है? विसर्ग संधि, यानी ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है, विद्वान किस संज्ञा का उदाहरण है? तो विद्वान जो है ये किस संज्ञा का उदाहरण है? ये जातिवाचक संज्ञा है। कैसी संज्ञा है ये? जातिवाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा स्त्रीलिंग है? तो इसमें कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो इसमें है सूचना। आपने देखा होगा सूचना मिलती है, ठीक है, आपने सुना होगा सूचना मिलती है, सूचना मिलती है, कभी आपने सुना सूचना मिलता है? तो इसी से आप पहचान सकते हैं, आप बोल के भी किसी चीज़ को पहचान सकते हैं कि वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। तो सूचना किस प्रकार का शब्द है? स्त्रीलिंग। आज का अंतिम क्वेश्चन है, अर्ध विराम चिन्ह को पहचानिए। ठीक है, अर्ध विराम चिन्ह को पहचानिए। तो इसमें अर्ध विराम चिन्ह कौन सा है? अर्ध विराम चिन्ह होता है ये वाला। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा सही है। और ऑप्शन ए कौन सा है हमारा? अल्प विराम। तो गाइज ये थे सामान्य हिंदी के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम डेली सामान्य हिंदी उत्तराखंड जीके से संबंधित वीडियो डालते हैं। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।